डॉक्टर शलप बंसल, रेडियोलोजिस्ट जो 20 वर्षों से हेल्थ केर में एक सुप्रसिद नाम है, जिन्हें देश्व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजरिंग करने का अनभव प्राप्त है. और अपने इसी अनभव और एक्सपेटीज के साथ, डॉक्टर बंसल लेकर आएं है एक स्टेट अफ दियार्ट डाइगनोस्टिक सेंटर. पड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन अत्यधिक शोर से होने वाले दिक्कतों, जैसे क्लॉस्ट्रफोबिया वो एंग्जाइटी को ध्यान में रखते हुए. हमने एक हाइटेक आउडियो विज्वल, MRI सिस्टम लगाया है. टेसला इमिज्रिंग और डाइगनोस्टिक सेंटर. बारात खुशाल नगर से होकर मननत बैंकेट हॉल जा रही थी. जैसे ही बारात के सरगंच पुलिस चौकी से थोड़ी दूरी पर थी, तभी आठ दस विवक आये और बारात में हत्याल लहराने शुरू करती है. बताया जा रहा है कि दुल्हा शुवेब का अपने ननिहाल मुलतान नगर में डब्बु नामक युवक से विवाद चल रहा है. इसी विवाद के चलते, डब्बु ने पहले ही प्लान बना लिया था कि दो दिन बाद जब शुवेब की बारात मुलतान नगर आएगी तो वो उससे बदला लेगा. आज जैसे ही शुवेब की बारात मुलतान नगर के पास पहुँची तो डब्बु अपने साथियों के साथ हथियार लेकर बारात में घुसा. बारात में हथियार लहराएं, लाठियां चलाई, मौके पर पहुँची ठाना पुलिस ने मामले की जान शुरू कर दिये. लोगों ने मताया कि हमला करने वालों में एक डब्बु नामक्युवक है. डब्बु की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं. डब्बु मगबरे का रहने वाला है. इसी मगबरे में शुवेब का ननिहाल भी है. डब्बु शुवेब का किसी मसले पर आपसी विवाद चल द डबो पंदरा दन पहले ही जेल से चूट कर आया है, अवेज हतियार मामले में उसके मुकदमा दर्चे. अभी के लिए इतना ही हमारी वीडियो को जादर से जादर लाइक करें, शेयर करें और वर्स्ट वाइट टीवी को सब्सक्राब करना ना भूले.